नमस्ते दोस्तों, मैं Sonia Goyal jaipurthepinkcity channel पर आपका स्वागत करती हूँ।
मैं एक ब्यूटिशियन और आयुर्वेद स्कॉलर हूँ। दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ब्रेस्ट साइज यानी स्तनों का आकार कम करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव घरेलू नुस्खा। हम इसे तैयार करेंगे अंडे से। इसके लिए आप एक कटोरी में एक अंडे को तोड़कर उसका येलो वाला पार्ट हटा दीजिए और सफ़ेद वाला लिक्विड रख लीजिए। फिर इसे चम्मच से इतना बीट कीजिए कि एक स्मूथ पेस्ट बन जाए। ये पेस्ट एकदम क्रीमी हो जाना चाहिए। अब ये क्रीमी मिक्सचर आप अपनी दोनों ब्रेस्ट के निचले हिस्से पर मसाज करते हुए अच्छी तरह लगा लीजिए और इसे आधा घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए। आधा घंटे के बाद आपको इसे धोना है, लेकिन इसे धोने के लिए आपको सादे पानी का यूज नहीं करना है, बल्कि आपको इसके लिए प्याज वाले पानी का यूज करना है। प्याज का ये पानी आपको इस तरह बनाना है कि एक प्याज को पीस कर इसका रस निकाल लीजिए और फिर इसे एक गिलास पानी में डालकर अच्छी तरह से मिला लीजिए। इस पानी से आप ब्रेस्ट पर लगे अंडे के पेस्ट को धो लीजिए। इस रेमेडी को लगातार एक हफ्ते तक यूज करने से ब्रेस्ट साइज कम होने लगता है, इसलिए करीब एक हफ्ते तक इसे यूज करने के बाद आप एनालिसिस कीजिए। अगर आपको इस इलाज से अपने ब्रेस्ट साइज में फर्क महसूस होने लगे तो आप इसे और आगे कंटिन्यू कर सकती हैं। जब तक आपको अपना मनचाहा साइज नहीं मिल जाए तब तक आप इस इलाज को कंटिन्यू रख सकती हैं, क्योंकि आमतौर पर इसके साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं। इस तरह एक बहुत ही सरल घरेलू इलाज से आप बड़े आराम से बिना सर्जरी के ही अपने बड़े और भारी ब्रेस्ट को कम कर सकती हैं। दोस्तों, स्तनों का साइज यानी कि ब्रेस्ट साइज तभी बढ़ता है जब हम अपनी डेली रूटीन में बहुत छोटी-छोटी बातों का ध्यान नहीं रखते हैं। आइए एक नज़र उन बातों पर भी डाल लेते हैं ताकि इस वीडियो में बताए गए इलाज के रिजल्ट आपको और भी ज्यादा फास्ट मिल सके। बड़े स्तन होने का एक बड़ा कारण होता है मोटापा। अगर आपको मोटापे की प्रॉब्लम नहीं है फिर भी ब्रेस्ट साइज ज्यादा बड़ा है तो यह समस्या वंशानुगत भी हो सकती है। इसके अलावा कभी-कभी शरीर में एस्ट्रोजन का लेवल हाई हो जाने के कारण भी ब्रेस्ट साइज ज्यादा बड़ा होने की समस्या आती है। एस्ट्रोजन वो हार्मोन है जो लेडीज के शरीर को जेंट्स के शरीर से अलग बनाता है, यानी लेडीज में ब्रेस्ट का बनना और डेवलप होना, पीरियड्स का आना, ये सब एस्ट्रोजन के कारण ही होता है। इसलिए अगर एस्ट्रोजन का लेवल बढ़ जाए तो निश्चित तौर पर ब्रेस्ट साइज बड़ा हो जाएगा। इसलिए जिनका ब्रेस्ट साइज ज्यादा बड़ा है उनके लिए ये बिल्कुल पॉसिबल है कि असल में breast size oestrogen level high होने का इफेक्ट है। इसलिए ऐसी लेडीज को हो सके तो एक बार डॉक्टर से सलाह करके एस्ट्रोजन लेवल तो चेक करवा ही लेना चाहिए। ब्रेस्ट साइज पर कंट्रोल बनाए रखने के लिए खान पान पर भी ध्यान देना चाहिए। ब्रोकली, पत्ता गोभी और फूल गोभी, ये तीनों ही ऐसी चीजें हैं जिनको आप अपनी रेगुलर डाइट में शामिल करके एस्ट्रोजन को कंट्रोल में रख सकती हैं। इसलिए ब्रेस्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स और पीसीओएस और पीसीओडी जैसी प्रॉब्लम्स को कंट्रोल रखने में बहुत हेल्प मिलती है।
हरी पत्तेदार सब्जियां खास तौर पर पालक और ताजी हरी मेथी को अपनी डाइट में जरूर शामिल करें। ये हीमोग्लोबिन को भी अच्छा रखती है, जिसकी जरूरत लेडीज को ज्यादा होती है, क्योंकि हर महीने पीरियड्स के दौरान निकल जाने वाले ब्लड की भरपाई उनके लिए इन सब्जियों की हेल्प से इजी हो जाती है और इनसे उनके शरीर को फिट रखने में भी हेल्प मिलती है। सब सीजनल फ्रूट्स और सफेद तिल को भी अपनी डाइट में शामिल करें। इससे कई लेडीज प्रॉब्लम आप बड़ी ही आसानी से कंट्रोल कर सकती हैं। दोस्तों, मेरी आपसे ये छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब लिखे हुए लाल रंग के बटन को क्लिक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। जब आप चैनल सब्सक्राइब कर लें तो ये एक बेल या घंटी का निशान बना हुआ है, उसे क्लिक करके नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें। इससे क्या होगा दोस्तों कि हम जब भी आपकी हेल्प के लिए कोई भी नया वीडियो अपने इस चैनल पर लाएंगे तो आपको उसकी जानकारी फ्री में तुरंत मिल जाएगी और आप हमारा हर नया वीडियो टाइम से देख सकेंगे। आपसे कोई वीडियो मिस नहीं होगा। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो यह वीडियो फेसबुक पर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी फायदा हो सके। दोस्तों, नीचे डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी बीमारियों के इलाज के लिए और ब्यूटी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए लिंक्स दिए गए हैं, उन्हें क्लिक कीजिए और इन घरेलू उपचारों के लाभ उठाइए। इसके अलावा आप अपनी समस्याएं हमें वीडियो के नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं।
ऐसे ही इंटरेस्टिंग और यूजफुल इन्फॉर्मेशन देखते रहने के लिए jaipurthepinkcity चैनल को फ्री सब्सक्राइब कीजिए।